हेलो, मैं हूँ आशीष और आप देख रहे हैं the legal insane. आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम समझेंगे कि F I R को लेकर अब क्या नया कानून बन गया है, F I R को कैसे रजिस्टर करवाना है और F I R को रजिस्टर करने के लिए क्या-क्या सहूलियतें सरकार ने इस नए कानून में दिया है। ये सभी चीज़ें हम आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में समझने वाले हैं। So stay tuned throughout the video so that you could have a very basic understanding on this situation. देखो, बेसिकली सबसे पहले ये समझो कि पहले क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 में F I R को लेकर क्या प्रोविज़न था, किस तरह से पहले F I R को दर्ज किया जाता था, पहले हम ये समझेंगे। फिर हम समझेंगे कि जो ये नया कानून आया है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 में, इसमें जो है F I R को दर्ज करने का, F I R को रजिस्टर करने का क्या पूरा प्रोसीजर है, हम यहाँ पर समझेंगे। और यहाँ पर क्या-क्या नई सहूलियतें जो है, क्या-क्या नई-नई सुविधाएं हमें मिली हैं, ये चीज़ हम समझेंगे। सबसे पहले हम crpc की बात कर लेते हैं। crpc में सेक्शन 154 सब क्लॉज 1 में F I R register किया जाता था। F I R register करने का प्रोसीजर बहुत ही सिंपल था। वहाँ पर अगर किसी भी व्यक्ति के साथ कोई क्रिमिनल ऑफेंस हुआ है जो कि cognizableoffence है, मतलब कि एक संज्ञेय अपराध है, वो उसकी इंफॉर्मेशन वहाँ के नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में, मतलब कि जिस जगह पर अपराध हुआ है उस एरिया के पुलिस स्टेशन में जाकर वहाँ के ऑफिसर इंचार्ज को उस अपराध की जानकारी दे सकता था, ओरली मतलब बोलकर भी या रिटर्न में लिखकर वो दे सकता था। और जब इस तरह से इंफॉर्मेशन ऑफिसर इंचार्ज को मिलेगा तो ऑफिसर इंचार्ज उस इंफॉर्मेशन के आधार पर F I R को रजिस्टर करेगा। F I R register होने के बाद उस F I R की एक कॉपी उस इंफॉर्मेंट को दी जाएगी। लेकिन सपोज करो उस ऑफेंस की इंफॉर्मेशन देने के बावजूद अगर वो ऑफिसर इंचार्ज F I R को रजिस्टर नहीं करता है तो उस व्यक्ति के पास ऑप्शन था कि वो crpc के ही सेक्शन 154 सब क्लॉज 3 में एक कंप्लेंट उस एरिया के एसपी को भेज सकता था। और अगर एसपी को उस कंप्लेंट के आधार पर लगता है कि हाँ अपराध हुआ है और cognizableoffence हुआ है, तो इसके बाद वो खुद ही उस ऑफेंस पर इन्वेस्टिगेशन करेगा या फिर किसी पुलिस ऑफिसर को वो डायरेक्शन देगा कि भाई उसमें इन्वेस्टिगेशन की जाए, पहले F I R register किया जाए और फिर इन्वेस्टिगेशन की जाए। तो ये पूरा प्रोसीजर था crpc में। अब जो ये नया कानून आया है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, इसमें तीन चीज़ें हमें नई मिलती हैं जो कि पुराने कानून में नहीं थी। अब ये तीनों नई चीज़ें क्या हैं इसके बारे में समझते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो पहली दो चीज़ है वो उस व्यक्ति के लिए इंपॉर्टेंट है जो F I R को दर्ज करवाना चाहता है, और जो तीसरी चीज़ इंपॉर्टेंट है वो है जिसके खिलाफ F I R दर्ज हो रही है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब उसके फायदे की चीज़ है। इसका मतलब ये हुआ कि भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में कंप्लेनेंट और एक्यूज्ड, मतलब कि जिसके खिलाफ F I R दर्ज की जा रही है उसका भी, और जिसके खिलाफ ऑफेंस हुआ है, उन दोनों का बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान रखा गया है। चलिए अब समझते हैं कि तीनों ये नई चीज़ें क्या है। पहली चीज़, पहली चीज़ जिसका ध्यान रखा गया है कि F I R अब कहीं भी करवाई जा सकती है।
कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि ऑफेंस कहाँ पर हुआ है और F.I.R कहाँ दर्ज करवाई जा रही है। इसको टेक्निकली हम ज़ीरो F.I.R बोलते हैं। ज़ीरो F.I.R का कॉन्सेप्ट पहले crpc में नहीं था, लेकिन अब यहाँ पर सेक्शन 173 सब क्लॉज 1 में साफ-साफ लिख दिया गया है कि अपराध कहीं भी हुआ हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। आप जहाँ चाहे, जहाँ पर भी आप हैं उस समय, आप वहाँ पर जाकर F.I.R को दर्ज करवा सकते हैं। आपको पुलिस वाले ये कहकर नहीं बरगलाएंगे कि भाई आपके साथ ऑफेंस दूसरे क्षेत्र में हुआ है तो आप वहाँ पर जाकर F.I.R दर्ज करवाइए। नहीं, आप जहाँ पर हैं वहीं पर आपकी F.I.R को रजिस्टर किया जाएगा। ये है ज़ीरो F.I.R. तो ज़ीरो F.I.R का कॉन्सेप्ट साफ-साफ जो है सेक्शन 173 सब क्लॉज 1 में लिख दिया गया है। पहली चीज़ ये थी। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इसको समझते हैं। अगर आप मैनुअली, मतलब कि खुद जो है पुलिस स्टेशन नहीं जा पा रहे हैं F.I.R रजिस्टर करने के लिए, तो आप इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के माध्यम से भी F.I.R रजिस्टर करवा सकते हैं। मतलब ये कि आप ईमेल के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से या पुलिस की वेबसाइट पर जाकर जो है अपने F.I.R को रजिस्टर करवा सकते हैं। देखो, बेसिकली यहाँ पर अभी ये चीज़ साफ-साफ क्लियर नहीं हो पाया है कि हर एक स्टेट का अपना क्या मैकेनिज्म होगा, किस माध्यम से उस स्टेट में F.I.R को रजिस्टर किया जाएगा। लेकिन धीरे-धीरे कुछ समय में हर एक स्टेट एक ऐसा मैकेनिज्म बनाएगी जिसमें जो कंप्लेनेंट है वो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के माध्यम से भी F.I.R को रजिस्टर कर सकेगा। यहाँ पर एक बात और जोड़ी गई है कि अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के माध्यम से अगर F.I.R को रजिस्टर करवाते हैं तो F.I.R दर्ज करने के बाद आपको 3 दिन का टाइम मिलेगा। 3 दिन के अंदर आप जो है पुलिस थाने में जाकर उस F.I.R को साइन कर सकते हैं और जब आप साइन कर देंगे उसके बाद आपके F.I.R को रिकॉर्ड पर लिया जाएगा और फिर उसके बाद जो है पुलिस अपना इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करेगी। इस तरह से ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं F.I.R के लिए जोड़ी गई हैं भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में। अब इसके बाद जो तीसरी चीज़ दी गई है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में F.I.R रजिस्टर करने के लिए, वो ये है कि जिन ऑफेंसेस में मैक्सिमम पनिशमेंट 7 साल की है उसमें पुलिस ऑफिसर के पास ये पावर है कि वो उसमें प्रीलिमिनरी इंक्वायरी कर सकता है 14 दिन के अंदर अंदर। अगर सपोज करो कि ऐसी कोई कंप्लेंट आई है जिसमें उस पुलिस ऑफिसर को लग रहा है कि ये कंप्लेंट झूठी है या उसमें कोई ऐसा प्राइमा फेसाई कोई ऑफेंस समझ में नहीं आ रहा कि ऑफेंस हुआ भी है या नहीं हुआ है, तो इस सिचुएशन में वो डीएसपी की रैंक के अधिकारी से परमिशन लेकर एक अपनी प्रारंभिक जांच कर सकता है, प्रीलिमिनरी इंक्वायरी कर सकता है और ये कंफर्म कर सकता है कि आखिर जो है ऑफेंस हुआ भी है या नहीं हुआ है। अगर ऑफेंस हुआ है तो उसके बाद वो F.I.R को रजिस्टर करेगा और फिर जो है आगे की इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करेगा। लेकिन अगर उसको प्रीलिमिनरी इंक्वायरी करने के बाद, मतलब कि प्रारंभिक जांच करने के बाद उसको लगता है कि यार कोई ऑफेंस हुआ ही नहीं है, तो वो यहाँ पर वो F.I.R को रजिस्टर नहीं करेगा। तो यहाँ पर जो है एक्यूज्ड के फ़ायदे की बात यह है तीसरी जो इस प्रोविज़न में मिलती है। मतलब ये अगर कोई भी कंप्लेंट आती है किसी अपराध को लेकर जिसमें मैक्सिमम पनिशमेंट 7 साल की है, उसमें पुलिस ऑफिसर के पास अब ये पूरा का पूरा पावर दे दिया है कि वो डीएसपी या डीएसपी से ऊपर के रैंक के अधिकारी से परमिशन लेकर एक प्रीलिमिनरी इंक्वायरी कर सकता है और इंक्वायरी करने के बाद अगर उसको लगता है कि सचमुच में अपराध हुआ है, प्राइमा फेसाई ये चीज़ क्लियर हो रही है, तो वो फिर जो है F I R को रजिस्टर करेगा, उसके बाद फिर आगे की इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट रखेगा। और अगर उसको लगता है कि कोई भी ऑफेंस नहीं हुआ है, प्राइमा फेसाई कोई ऑफेंस नहीं बनता है, तो वो जो है F I R को दर्ज नहीं करेगा। तो ये बेसिकली तीन पॉइंट्स जो हमको यहाँ पर समझने हैं जो नए कानून में हमको देखने को मिलते हैं। सो इस तरीके से F I R को लेकर तीन नए चेंजेस आए हैं। I hope आपको बेसिकली सब कुछ क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.